तो आज हम ऐसे ही युवक से मिलवाने जा रहे हैं आपको, जो कि अखनूर के एक गांव से, जिनका नाम है Hrithik Sharma। और काफ़ी सारी वीडियोस इन्होंने डाली और लोगों में लाइक, लोगों ने लाइक भी की कि इस कोरोना महामारी ने इन्होंने खुद को तो फिट रखा, पर उसके साथ साथ युवाओं के लिए भी एक प्रेरणा बने। पानी का इस्तेमाल किया, नदी नालों का इस्तेमाल किया। चलिए आज इनसे एक मुलाकात करते हैं और बताते हैं और अपने युवाओं को भी कि किस तरह से भी आप घर में रहकर भी फिट रह सकते हैं। जी ऋतिक जी, आपका हमारे खालसा एक्सप्रेस में बहुत बहुत स्वागत है।
Ma'am thank you so much for having me.
जी, क्या कहेंगे ऋतिक जी, जिस तरह से आप आज कुछ ऐसा टाइम था कोई जानता भी नहीं था, पर आज आपकी जो वीडियोस अपलोड होती हैं लोग उसको पसंद करते हैं। इवन के बॉलीवुड के जो एक्टर और मार्शल आर्ट के भी बड़े एक्सपर्ट हैं विद्युत जम्वाल, उन्होंने भी आपकी वीडियो को लाइक किया और आपको अप्रिशिएट किया।
Yes ma'am.
क्या कहेंगे इसके बारे में?
Yes ma'am. Ma'am मैं अपनी जर्नी के बारे में यही कहना चाहूँगा कि जैसे ही लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था तो मैं पहले से बड़ी देर से जिम में वर्कआउट करते आ रहा हूँ, तो मुझे फ़िटनेस का शौक़ है, मुझे फ़िट रहने का शौक़ है।
जी।
तो जैसे ही लॉकडाउन स्टार्ट हुआ तो मुझे पता, मैंने ये सोचा कि अब जिम्स बंद हो गई हैं तो अब फ़िट कैसे रहा जाएगा, क्योंकि हमारी जो सोच है, हमारी सोच चल चुकी है स्पेसिफिकेशन की तरफ। हम चीज़ों को स्पेसिफाई करके, जैसे फ़िटनेस हमने उसको जोड़ दिया है जिम के साथ कि हम जिम के साथ ही फ़िट रह सकते हैं। लेकिन जब ये सब हुआ, लॉकडाउन वगैरह हुआ, तो मैंने सोचा कि अब अपनी माइंड को, अपनी सोच को बदलना पड़ेगा और चीज़ों को कुछ अलग व्यू पॉइंट से देख के मुझे फिट फिटनेस को अटेन करने की कोशिश करनी चाहिए। तो वहीं से मैंने, मैं अपने गांव में वापस चला गया। वहाँ पर मुझे लकड़ियाँ दिखी, मुझे पानी, जैसे आपने बोला, मुझे हमारे गांव में नहीं, जी बिल्कुल, तो मैंने उनको यूज़ करके अपनी बॉडी वेट एक्सरसाइजेज़ करना स्टार्ट किया।
नदी नाले दिखे।
तो मैंने उनको जैसे ही सोशल मीडिया पे डाला, काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला लोगों का और मैं लोगों का भी काफ़ी थैंकफुल हूँ जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया। और उसी के साथ साथ जब मैंने विद्युत सर को उनकी एक्सरसाइजेज जो वो करते हैं, क्योंकि वो भी बॉडी वेट एक्सरसाइजेज करते हैं, तो जब मैंने उनको टैग किया और उनको वीडियोस अच्छी लगी तो उन्होंने भी मुझे अप्रिशिएट किया, जो मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। तो अब ऐसे ही मेरी जर्नी चल रही है और आगे भी मैं जिम के बिना ही।
बिल्कुल ऋतिक, हमने आपको देखा कि आपको, आपने जो वीडियोस डाले थे उसमें हमने भी कहीं ना कहीं वॉच किया, बड़े ही सिंपल वे से लकड़ी का यूज़ किया आपने, कोई आपको ज़्यादा महंगे इक्विपमेंट यूज़ नहीं करने पड़े, पर एक संदेश भी जाता है। तो सबसे पहले एक सवाल आपसे पूछना चाहेंगे कि एक्सरसाइज और जो वर्कआउट है ये कितना ज़रूरी है, खास करके इस पेंडेमिक के टाइम में, हर युवा के लिए, हर व्यक्ति के लिए, हर उम्र के इंसान के लिए?
मैम अगर एक्सरसाइज एक्सरसाइज की बात करनी हो तो टाइम में अगर हम पीछे जाएं तो अगर जिस टाइम पे ह्यूमन बीइंग्स फूड चेन की टॉप पर आए थे तो वो इसी इसीलिए आए थे क्योंकि हम बाकी एनिमल से काफ़ी अच्छी तरह से मूव कर सकते थे। हम बोलते हैं कि लायन, टाइगर, ये सब के बारे में हम सोचते हैं कि काफ़ी तेज़ भागते हैं या ये सब कुछ, लेकिन जो सबसे कॉम्प्लेक्स मूवर्स हैं इस प्लेनेट पे वो ह्यूमन बीइंग्स ही हैं, क्योंकि हम लोग चल भी सकते हैं, हम लोग तैर भी सकते हैं, हम लोग हैंग भी कर सकते हैं, हम लोग सब कुछ कर सकते हैं और बाकी जो एनिमल्स हैं वो ये सब कुछ नहीं कर सकते। तो मूवमेंट ही एक ऐसा रीज़न थी जिसकी वजह से हम फूड चेन के टॉप पर आए थे। लेकिन जैसे जैसे टाइम बीतता गया वैसे वैसे हम अपनी जो इस टाइम की लाइफ चल रही है, कॉर्पोरेट लाइफ या जॉब्स में हम बिज़ी होने लग गए, तो अपने आप को फिटनेस से दूर कर लिया।
लग्जरी लाइफ होगी हमारी आजकल।
जी बिल्कुल, हम हम लोग कंफर्ट की तरफ ज़्यादा होने लग गए, उसकी वजह से हमने बहुत सारे अ, अ, उसका एक प्राइस भी पे किया है, क्योंकि आजकल की जो फ़िटनेस है बहुत ही ज़्यादा अ, कम हो चुकी है लोगों में, लोगों का फ़िटनेस की तरफ ध्यान बहुत कम है।
बिल्कुल।
तो इसीलिए मेरा यही सोचना है कि आपके सबसे पहले, जैसे बोलते हैं कि हेल्थ is wealth, सबसे पहले आपको अपनी बॉडी को फिट रखना चाहिए और उसके बाद आपके जो भी आपके काम हैं आप उनको कर सकते हैं।
बिल्कुल।
और अ, अगर आप फिट नहीं होंगे तो आपका जो काम है आप उसको भी अच्छी तरह से नहीं कर सकेंगे।
जी बिल्कुल, आपने ऋतिक जी बड़ी अच्छी बात की।
तो
एक चीज़ आपसे और पूछना चाहेंगे कि जिस तरह से आप ये वीडियोस वगैरह बनाते हैं और अपलोड भी करते हैं और काफ़ी सारे लोगों का प्यार भी, अपनी जनता का प्यार भी मिल रहा है, किसी भी चीज़ को कामयाब बनाने के लिए, किसी भी व्यक्ति को कामयाब बनाने के लिए या उसके काम को अप्रिसिएशन मिले, वो हमारी जनता बहुत मूल्यवान है इन चीज़ों को आगे लाने में।
यस मैम। बिल्कुल मैम, बिल्कुल।
तो आपको कैसा लगता है जब लोग आपकी प्रेस करते हैं, इवन के बॉलीवुड एक्टर विद्युत जमवाल ने भी आपको अप्रिशिएट किया, कैसा लगा आपको ये करके कि वाकया कहीं ना कहीं आपकी छोटी सी कोशिश ने, आप उस कोशिश की वजह से लोगों के दिलों में जगह बनाई?
यस मैम। मैम मैं बहुत ही ज़्यादा थैंकफुल हूँ, क्योंकि मुझे जब लोगों ने सपोर्ट किया था उसी की वजह से मुझे विद्युत जमवाल सर ने नोटिस किया था। क्योंकि अगर मुझे लोग ही सपोर्ट ना करते तो मैं हो सकता है कि इतनी कोशिश ना करता जितनी मैं कर रहा हूँ।
जी।
कभी कभी मैं अपनी एक्सरसाइज में फ़ेल होता हूँ, कभी कभी मैं एक्सरसाइज अच्छी अच्छे ढंग से नहीं कर पाता, लेकिन वहीं मैं जब अपना Instagram खोलता हूँ और मैं लोगों के मैसेज देखता हूँ कि आपकी ये वीडियो मैंने देखी थी, मुझे बहुत अच्छी लगी थी, या आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, आप छोटे बच्चों को सिखा रहे हो, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, तो ये एक सोर्स ऑफ मोटिवेशन है जो मुझे आगे और आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करता है। तो मैं बहुत ही ज़्यादा थैंकफुल हूँ अपनी सारी ऑडियंस का जो मुझे हमेशा सपोर्ट करते आ रहे हैं।
बिल्कुल ऋतिक जी, आने वाले समय में क्या करना चाहेंगे, इस चीज़ को कंटिन्यू रखना चाहेंगे कहीं ना कहीं कि लोगों को भी प्रेरणा मिले, ऐसे इंस्पिरेशन मिलती है बच्चों को भी, युवाओं को भी, इसको कंटिन्यू रखना चाहेंगे इस तरह की वीडियोस को लेकर?
जी मैम, मैं बिल्कुल इसी को, को इस इसको तो कंटिन्यू रखना ही चाहूँगा, लेकिन मैं साथ ही साथ मैं बहुत आगे के बारे में नहीं सोचता। मैं सोचता हूँ कि मेरा अगला वर्कआउट क्या होने वाला है या मैं कल क्या करने वाला हूँ। तो मेरा यही मोटिव है कि अपने जो अपना जो बड़ा गोल है उसको छोटे छोटे गोल्स में आप बांटो और उसके बाद अपने छोटे छोटे गोल्स को आप अचीव करते जाओगे तो आप मोटिवेटेड भी रहोगे और आपको अच्छा भी लगेगा। तो इसलिए मेरा यही मोटिव है कि मैं अपने अगले वर्कआउट के लिए सोच रहा हूँ। अब जैसे मैं जम्मू आया हूँ, अगले सात आठ दिनों के लिए मैं जम्मू में रहूँगा, तो मैं अपने गाँव से ही अपना जो कंटेंट है वो वो मैं बना के आया हूँ और यहाँ पर मैं उसको अपलोड करते रहूँगा।
जी।
तो इसलिए अपने छोटे छोटे जो गोल्स हैं उसके ऊपर आप फोकस करिए और डेफिनेटली आपको आप आगे बढ़ते जाएंगे।
चलिए, जम्मू कश्मीर की जनता के लिए क्या ऋतिक आप अपने माध्यम से मैसेज देना चाहेंगे, इस खास करके इस कोरोना काल में?
मैम, मैं उनको यही मैसेज देना चाहूँगा कि आप जितना आपसे हो सके आप उतना अपनी फ़िटनेस के लिए कुछ ना कुछ करें।
आप एक्सक्यूज़ेस ना ढूंढें, जैसे मुझे लोग बोलते हैं कि आप अपने गांव में रहते हैं, अगर हमारे पास भी ऐसी खुला खुली जगह होती तो हम भी फिट रहते हैं। लेकिन अब जब मैं जम्मू आ गया हूँ तो मैं अपने गांव से ही अपने लिए वर्कआउट प्लान्स बना के लाया हूँ कि अब मैं जब छोटे कम्पैक्ट जगह में रहूँगा तो मैं यहाँ पर कैसे अपनी फ़िटनेस को उस हिसाब से डाल सकता हूँ। इसीलिए हालात के हिसाब से अपनी फ़िटनेस को डालें। अगर आप जिम नहीं जा रहे, अपने घर पे देखेंगे आप कैसे फिट रह सकते हैं। तो यही मैं बोलूँगा कि ज़रूर फ़िटनेस के लिए कुछ ना कुछ करें और एक्सक्यूज़ेस ना दें कि आप ये चीज़ नहीं है या ये चीज़ नहीं है।
धन्यवाद ऋतिक जिससे ये है हमारे साथ अखनूर के गांव के युवा Hrithik Sharma.
Thank you so much ma'am.